हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरी यूट्यूब चैनल LWD Job में। परमानेंट सरकारी शिक्षक भर्ती का एडवर्टीजमेंट जारी हो चुका है। इससे पहले शॉर्ट नोटिस जब जारी हुआ था आप लोगों को वीडियो के माध्यम से बताया था। डिटेल में एडवर्टीजमेंट भी जो है जारी कर दिया गया है 51 पेजेस की पीडीएफ फाइल के साथ में, और आवेदन की जो प्रक्रिया है वो भी स्टार्ट हो चुकी है। कुल पदों की अगर हम बात करें तो थंबनेल में आपको दिखाई दे रहा है 6025 पोस्ट हैं। टोटल जो है 6025 पदों पर ये सरकारी शिक्षक भर्ती बिल्कुल परमानेंट भर्ती होगी। इसमें से जो है उन्नीस सौ अट्ठासी, एक हज़ार नौ सौ अट्ठासी पद जो है फीमेल कैंडिडेट के लिए रिजर्व रहेंगे। कैटेगरी वाइज जो है वो वैकेंसी आप लोगों को अभी दिखाऊंगी किस कैटेगरी में जो है कितने पदों पर वैकेंसी आई हुई है। 21 से लेकर 38 वर्ष तक के कैंडिडेट इसमें आवेदन कर सकते हैं और S C, S T, women candidate, P W B D candidate को इसमें आयु सीमा में छूट रहेगी। इसमें सबसे अच्छी बात क्या है कि कोई एप्लीकेशन फ़ीस नहीं देनी है इस परमानेंट सरकारी शिक्षक भर्ती में। कुल जो है 6025 जो है ये बिल्कुल परमानेंट पोस्ट है। आवेदन की प्रक्रिया जो है 30 अक्टूबर 2024 से स्टार्ट है और 29 नवंबर 2024 लास्ट डेट रहेगी। तो काफ़ी जो है इसमें टाइम दिया गया है। लेवल 9 के अकॉर्डिंग इसमें SALARY है। बेसिक पे 35,400 रहेगी। TGT arts, science, Hindi teacher, classical Sanskrit teacher, Telugu Urdu teacher, physical education teacher की जो वैकेंसी है तो इसमें लेवल 8 के अकॉर्डिंग जो है इसमें SALARY रहने वाली है। इसके साथ में जो है डीए, अदर अलाउंसेज जो हैं बिल्कुल स्टेट गवर्नमेंट के अंतर्गत दिए जाएंगे। आयु सीमा मैंने बता दी है, 21 से लेकर 38 वर्ष तक के कैंडिडेट इसमें आवेदन कर सकते हैं। तो जब, अ, इसमें जो है बिल्कुल शॉर्ट नोटिस जारी हुआ था तो जब, अ, बहुत ही जो है छोटा सा वीडियो बनाया गया था, आप लोगों को बताया गया था कि डिटेल में एडवर्टीजमेंट जैसे ही जारी होगा आप लोगों को सूचित किया जाएगा। इसमें जो है पदों का विवरण कैटेगरी वाइज दिया गया है, जिसमें आप देख सकते हैं कि अनरिजर्व कैटेगरी में कुल जो है 3015 पद हैं, जिसमें नौ सौ पचानवे फीमेल कैंडिडेट के लिए रिजर्व हैं। एस सी बी सी में जो है, अ, 678 पद, अ, कुल हैं और फीमेल कैंडिडेट के इसमें 224 पद हैं। एससी कैटेगरी के 978 पद हैं और इसमें एससी कैटेगरी के अंतर्गत 323 पद जो है फीमेल कैंडिडेट के लिए रिजर्व रखे गए हैं। एसटी के अंतर्गत जो है तेरह सौ चौवन पद हैं और जिसमें 446 पद फीमेल कैंडिडेट के लिए हैं। तो कुल जो है 6025 पदों पर ये सरकारी भर्ती है, ठीक है, जिसमें 1988 जो है out of which female candidate के लिए रिजर्व है। तो ये you are, S C B C यानी socially and educational, educationally backward classes, ये फुल फॉर्म दी हुई है। S C schedule caste, S T schedule tribe, W यानी वुमेन।
इसमें से जो है स्पेशल जो कैटेगरी है उसको भी रिजर्व रखा गया, जैसे कि पीडब्ल्यूडी हो गया, एक्स सर्विसमैन हो गया, स्पोर्ट्स पर्सन हो गया। तो इसमें जो पीडब्ल्यूडी कैटेगरी है तो इसके 213 पद हैं, इसमें वुमेन के 70 पद हैं, एक्स सर्विसमैन के 180 हैं, स्पोर्ट्स पर्सन के कुल 60 पद हैं, जिसमें वुमेन कैंडिडेट के 20 पद हैं। ठीक है, तो पदों का विवरण मैंने आप लोगों को बता दिया है। और वैकेंसी जो जारी की गई है तो vacancy Odisha staff selection commission की तरफ से जारी की गई है 22 अक्टूबर 2024 को। 625 पोस्ट हैं इसमें लीव ट्रेनिंग रिजर्व LTR teachers की, government of secondary school under the S and M E department Odisha Bhubaneswar. ठीक है, अब इसमें जो है कौन-कौन आवेदन कर सकते हैं ये हम देख लेते हैं। क्या इसमें अदर स्टेट के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं या नहीं। फर्स्ट लाइन में इन्होंने लिखा है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में citizen of India, good character होना चाहिए। ये सब चीज़ें जो है छोड़ें। यहाँ पर देखें be able to read and write Odia, Odia भाषा जो है आपको लिखनी और पढ़नी आनी चाहिए। ठीक है, यहाँ तीन कंडीशन जो है इन्होंने यहाँ पर दी हैं। अगर इनमें से कोई एक कंडीशन आप पूरा करते हैं तो आप बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं फॉर्म, अगर आपका सब्जेक्ट है तो। यहाँ पर इन्होंने लिखा है कि हाई स्कूल एग्ज़ाम जो है आपने ओडिया में या उड़िया लैंग्वेज आपने पढ़ी हो फर्स्ट, सेकंड या थर्ड लैंग्वेज के रूप में, या फिर आपने जो ट्वेल्थ पास की है, हायर सेकेंडरी एग्जामिनेशन अगर आपने दिया है तो higher secondary education Odisha Odia language के साथ में, यानी कि तीनों ऑप्शन में ये है कि आपने जो है ना किसी न किसी रूप में ओडिया लैंग्वेज को पढ़ा हो। ठीक है, मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन इसमें टीजीटी आर्ट्स के लिए अगर आप अप्लाई करेंगे तो बैचलर डिग्री इन आर्ट्स या कॉमर्स और शास्त्रीय संस्कृत डिग्री टीजीटी आर्ट्स के लिए 50% मार्क्स के साथ में S C S T P W D S B C को 45% चाहिए, साथ में आपके पास बीएड होना चाहिए या तीन साल का इंटीग्रेटेड बीएड एमएड जो भी आपने किया हो। एक और कंडीशन है कि बैचलर डिग्री में दो स्कूल सब्जेक्ट इसमें से पढ़े हों। कौन कौन से? English, Odia, Hindi, Sanskrit, history, geography, economics, political science, Indian economy, landmark in Indian history, Indian geography, Indian polity, business economics and communicative English. तो इनमें से जो है किसी में आप पास हो इन दो सब्जेक्ट में टीजीटी आर्ट्स के लिए। टीजीटी साइंस के लिए बैचलर डिग्री इन साइंस में बीटेक वाले, बीई वाले आवेदन कर सकते हैं। दो सब्जेक्ट आप यहाँ पर देखिएगा। बैचलर डिग्री में आपके 50% मार्क्स आपके होने चाहिए, बीएड आपका होना चाहिए। अभी जो है यहाँ पर देखें TGT science, PCM, physics, chemistry, mathematics, और ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर साइंस के लिए chemistry, botany, zoology, biology, biotechnology, life science, ठीक है। तो इसमें से जो है दो सब्जेक्ट आपके होने ही चाहिए। तेलुगु टीचर की वैकेंसी है तो bachelor degree in arts having Telugu as a subject with minimum fifty percent marks. S C S T, P W D, S B C candidate को सभी में फोर्टी फाइव परसेंट मार्क्स चाहिए, ठीक है। और तेलुगु में बी एड आपका होना चाहिए। क्लासिकल के लिए बैचलर डिग्री विद संस्कृत, एक एक इलेक्टिव या ऑप्शनल या ऑनर सब्जेक्ट के साथ में, ठीक है। फिफ्टी परसेंट मार्क्स भी इसमें होने चाहिए। और साथ में जो है आपके पास शिक्षा शास्त्री संस्कृत का जो है कोर्स हो, बीएड हो। नेक्स्ट हिंदी टीचर की जो वैकेंसी है तो स्नातक में आपके फिफ्टी परसेंट मार्क्स आपके होने चाहिए और इसमें से कोई ट्रेनिंग क्वालिफिकेशन आपने की हो, बीएड किया हो या बीएड इन हिंदी जो कि दक्षिण भारत हिंदी प्रचार सभा मद्रास से की हो, या बी एच डी किया हो कोर्स, या हिंदी शिक्षण पारंगत फ्रॉम केंद्रीय हिंदी संस्थान आगरा से, ठीक है। उर्दू टीचर के लिए आलिम फाजिल फिफ्टी परसेंट मार्क्स के साथ में बीएड या उर्दू बीएड में। दूसरा इन्होंने बताया है बीए पार्सियन फिफ्टी परसेंट मार्क्स के साथ में और जो है बीएड या उर्दू बीएड में। फिजिकल एजुकेशन टीचर के लिए ट्वेल्थ के साथ में C P Ed, D P Ed, B P Ed या एम पी एड वाले अप्लाई कर सकते हैं। स्पेशल अगर आपने बी एड किया है तो किसी भी पोस्ट के लिए एलिजिबल नहीं होंगे। यहाँ पर देखें फिफ्टी परसेंट मार्क्स का मतलब फिफ्टी परसेंट मार्क्स या इससे अधिक आपके होने चाहिए ग्रेजुएशन में या बीएड में जो भी मांगे गए हैं। यहाँ पर लिखा है अगर आपके forty nine point nine nine percent भी हैं तो एलिजिबल नहीं होंगे, ठीक है। अभी आप समझ गए होंगे कौन इसमें आवेदन कर सकते हैं जिन्होंने उर्दू लैंग्वेज जो है, सबसे पहली कंडीशन तो ये है कि उर्दू लैंग्वेज जो है किसी न किसी रूप में आपने टेंथ लेवल पर या फिर ट्वेल्थ लेवल पर, ग्रेजुएशन में या किसी भी रूप में आपने पढ़ा हो। एज की यदि हम बात करें तो इसमें जनरल कैटेगरी के तो थर्टी एट ईयर तक के candidate, twenty one to thirty eight year, और पाँच साल की छूट जो है किन्हें है तो S C B C, S C S T, all women candidate को, और दस साल की छूट जो है P W D candidate को रहेगी। सिलेक्शन कैसे होगा तो इसमें जो है एग्ज़ाम रहेगा, पूरा जो है पैटर्न दिया हुआ है, ठीक है। तो पीडीएफ फाइल काफ़ी लंबी है, अगर आप आवेदन करने के इच्छुक हैं, कोई फीस नहीं है, पूरी पीडीएफ फाइल में जो है देख लिया गया है, कोई भी जो है आप लोगों को फीस नहीं देनी है। जिन कैंडिडेट ने उड़िया लैंग्वेज किसी भी रूप में पढ़ा है और पूरी क्वालिफिकेशन को जो है पूरा करते हैं तो आवेदन कर सकते हैं। अब आपको दिखा देती हूँ कैसे जो है एडवर्टीजमेंट आप लोगों को देखने को मिलेगा। जैसे ही ऑफिशियल वेबसाइट पर आएंगे O S S C dot government dot in, Odisha staff selection commission, तो यहाँ पर राइट साइड में आप लोगों को यहाँ एडवर्टीज़मेंट दिख जाएगा। यहीं पर जो है शॉर्ट नोटिस जारी किया गया था, डिटेल में एडवर्टीज़मेंट आपको इस पर क्लिक करेंगे तो ये पेज ओपन हो जाएगा। इसमें डेट देखनी है 22 अक्टूबर, 9 अक्टूबर, दो बार जो है इन्होंने विज्ञापन जारी किया है। तो यहाँ व्यू पीडीएफ इस पर जो है आप लोग क्लिक कर लें, ठीक है। या तो 22 अक्टूबर वाला कर लें या 9 अक्टूबर वाला, इस पर जो है क्लिक कर लें। पूरा पीडीएफ फाइल जो है अच्छे से पढ़ें यदि आप आवेदन करना चाहेंगे। उसके बाद जो है न्यू एप्लीकेशन, यहाँ पर जाकर जो है आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट वैकेंसी के साथ। Thank you.